Hello guys welcome to our channel so जैसे कि आप लोग जानते हो JK police sub inspector exam का syllabus आउट हो चुका है। नाउ इस वीडियो में हम डिटेल डिस्कशन करेंगे अबाउट the syllabus and आपकी स्क्रीन पे आपको साइड पे आपका पूरा सिलेबस दिख रहा है। सो, ये सिलेबस है। एंड now आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ पूरा डिटेल डिस्कशन करेंगे कि अबाउट द स्ट्रेटजी एंड अगर मैं लेंथ की सिलेबस की बात करूँ अगर आप ऐसा सोच के चलेंगे कि आप इसे एक से दो महीने में कवर कर लेंगे so it's your biggest mistake क्योंकि अगर इस सिलेबस को देखा जाए सो, अगर आप आईएएस की कहीं तैयारी वारी करते हो अगर आपने सिलेबस देखा है कभी तैयारी नहीं की एटलीस्ट अगर आपने सिलेबस ही देखा होगा तो आपको एक आइडिया लग गया होगा कि ये किस लेवल का सिलेबस है एंड कितना डेप्थली क्योंकि जहाँ जब सिलेबस में हमें पैरामीटर्स जब मेंशन रहते हैं तो वो हमारे लिए इजी रहता है। एग्ज़ाम प्रिपरेशन को स्टार्ट करना है एंड उसे कहाँ तक करना है उसमें हमें पैरामीटर्स का पता रहता है। बट जब कुछ केसेस आते हैं जहाँ पे हमें पैरामीटर्स का कोई आइडिया नहीं रहता पैरामीटर्स कहने का क्या मतलब वो सारी चीज़ें आज मैं इस वीडियो में डिटेल डिस्कशन करेंगे। देखो सबसे पहले current events of national and international importance आपको स्क्रीन पे भी ये सिलेबस दिख रहा है आप देखिए यहाँ पे I hope अभी तक आपने इसे रीड भी ज़रूर कर लिया होगा। सो, देखो सबसे पहला जो टॉपिक है current events of national and international importance तो इसमें ये तो कॉमन टॉपिक है मैं कई बारी स्टूडेंट से जब हमारा इंटरेक्शन होता है जब यूट्यूब पे मैं इतना कहता हूँ कि current events of national and international importance ये ऐसा कोई टॉपिक नहीं है कि आपको कुछ करना पड़े। ये आपकी एक डेली रूटीन होनी चाहिए जैसे हमारे डेली करंट अफेयर्स वीडियोस आपको मिलते हैं हमारे main channel next exam IQ तो this is the strategy this is the process you have to follow and being a serious candidate अगर आप जेके अगर जे एंड के अगर मैं जेके एस एस बी एग्जाम की तैयारी करूँ तैयारी की बात करूँ तो जनरली आप इस सिलेबस को थोड़ा लाइट वेट ले सकते हो। बट अगर इस तरीके की एग्जाम जैसे अगर आप जेके पी एस आई बनना आपका एक ड्रीम जॉब है तो मैं आपसे इतना कहूँगा कि जहाँ जब से आज ये वीडियो अगर आप अभी देख रहे हो तो आज से एक महीना पहले लगभग छः महीने के आपको current events of national importance national and international importance करने हैं। वो कैसे करने हैं? डेली एक करंट अफेयर्स का वीडियो देखना है, वो हमारे चैनल नेक्स्ट एग्जाम आईक्यू पे आपको मिल ही रहा है। तो इस पर हम ज़्यादा डिटेल डिस्कशन नहीं करेंगे, ये कैसे करना है मैंने आपको बता दिया। डेली आप जब टच में रहेंगे तो ऑटोमेटिकली ये टॉपिक आपका कंप्लीट होता रहेगा। सेकेंड टॉपिक की हम बात करें history of India and Indian national movement. देखो जब हिस्ट्री ऑफ इंडिया यहाँ मेंशन है तो इसका कोई पैरामीटर नहीं है। आपको इसमें एंशिएंट हिस्ट्री पढ़नी है, मेडिवल पढ़नी है, मॉडर्न पढ़नी है, यानी कि इसका कोई अब मैं ये नहीं बोल सकता कि आपको जनरली जैसे हमारे बाकी सिलेबस एग्जाम में अगर आपने तैयारी JKP JKSSB finance sub inspector है तो वहाँ पर्टिकुलरली मेंशन है फ्रीडम स्ट्रगल मूवमेंट, बट इसमें हिस्ट्री ऑफ इंडिया मेंशन है, इतिहास भारत का। तो भारत का इतिहास काफ़ी पुराना है, तो ये सारी चीज़ें इन डेप्थ आपको पढ़नी पड़ेंगी। एंड इसलिए मैंने आपसे ये कहा था कि अगर आपने आईएएस का सिलेबस देखा होगा तो फॉर श्योर आपको एक आइडिया ज़रूर लग गया होगा कि एग्ज़ाम, हालांकि एग्ज़ाम हमारा जे के एस एस भी कराएगा बट सिलेबस को देखते हुए यही लग रहा है कि आपको तैयारी उसी लेवल की करनी है। History of India and Indian national movement ये हमारा सेकंड टॉपिक आ गया हिस्ट्री के रिलेटेड तो तीसरा आपका टॉपिक है इंडियन एंड वर्ल्ड जियोग्राफी देखो इंडिया की जियोग्राफी आपने सारा करना है। जब सारी चीज़ आ गई तो उसमें सब कुछ आ गया रिलेटेड फ़िज़िकल एंड पॉलिटिकल आ गया, उसमें सारी चीज़ें आ गई क्रॉप्स आ गई सीजन्स आ गए सॉइल्स आ गई there lot of things in geography mountains आ गए, सारी चीज़ें रिवर्स आ गई लेक्स आ गई, सब चीज़ें देखनी है आपने। उसके बाद आ गया आपका जी वर्ल्ड का भी करना है same case with the world and physical physical geography of course physical social and economic इसके बाद आपका फोर्थ टॉपिक जो बात करता है इंडियन पॉलिटी एंड गवर्नेंस जब पॉलिटी की बात है तो इसमें सारा पॉलिटी आपने करना है, सारे आर्टिकल्स आपको पता रहने चाहिए एंड बाकी जो भी हमारे पॉलिटी सेक्शन के अंदर जितना भी टॉपिक्स आते हैं वो सारे। उसके बाद कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ़ कोर्स इसी के अंडर ही आ जाएगा। पॉलिटिकल सिस्टम हमारा, पंचायती राज पंचायती राज सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट वाला वो अपने करना है। उसके बाद आपका public rights and right issues extra J and K reorganisation act इसमें मेंशन है and removal of difficulties order adaptation issues order issues therefore there under ये सारे topics economic and social development sustainable development का टॉपिक मेंशन है पॉवर्टी ये इकोनॉमिक्स आ गई हमारी जी। इसमें उसके बाद आपके general ecology biodiversity climate change अब इसमें इंग्लिश स्किल्स भी जनरल इंग्लिश भी मेंशन है। तो लास्ट टाइम जब एग्ज़ाम हुआ था उसमें इंग्लिश का I think mention नहीं था। तो इस बारी आपको इंग्लिश भी करनी है एंड not only English इसमें साथ साथ आपको इसमें कंप्यूटर सेक्शन भी करना है। कंप्यूटर सेक्शन में थोड़ा सा इन्होंने आपको एक एडवांटेज दी है, इन्होंने मेंशन किया है जनरल साइंस भी करनी है। हाँ जनरल साइंस मेंशन है तो उसमें बायोलॉजी फिजिक्स केमिस्ट्री जनरल सारी चीज़ें सारी आ जाती हैं। तो ये आपने ध्यान रखना है, क्योंकि पैरामीटर्स इसमें कुछ नहीं है कि आपको ये टॉपिक पढ़ना है, सारी चीज़ें पढ़ के जानी है। ऑलरेडी मेंशन किया मैंने कि ये IAS लेवल का ये आपका सिलेबस है, जिसमें आपको you have to study thoroughly each and every point. Basics of computer and its usage, various facets of computer, यानी कि फैकेट्स का मतलब आ, मतलब पहलू, आप पहलू हम इसे कहते हैं जनरली। सारे पहलू अपने कंप्यूटर सिस्टम के पढ़ने हैं, हार्डवेयर सिस्टम पढ़ना है, सॉफ्टवेयर पढ़ना है, इंटरनेट एंड their usage पढ़ना है, general mental mental ability, mathematics section आ गया, आप सारा इसमें आ गया आपका, इसमें आपको सारे टॉपिक्स देखने हैं। उसका logical reasoning and analytical ability, reasoning topic आ गया। उसके बाद मैथमेटिक्स में basic numeracy, number and their relations, order of magnitude, data interpretation, जिसमें आपको चार्ट्स देखने हैं, graph, tables, data sufficiency extra and class tenth level का मैथमेटिक्स बेसिक्स आपके यहाँ पे क्लियर होने चाहिए। तो ये है जी all about the syllabus. And generally अगर अगर मैं आपको अब मुझसे पूछेंगे कि सर कितना टाइम इसमें कवर करने को लगता है सिलेबस को। ऑलरेडी मैं कई बार ये चीज़ें आपके साथ डिस्कस कर भी चुका हूँ, क्योंकि सिलेबस सेम ही रहता है। Syllabus same in the sense कि अगर आप सीरियस कैंडिडेट हैं अबाउट दिस एग्जाम तो ऑलरेडी अपनी तैयारी ज़रूर स्टार्ट कर ली होगी। एंड इस तरीके के सिलेबस को it's time consuming but it's not कि ये हो नहीं सकता, बिल्कुल हो सकता है, क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि आप फर्स्ट एग्जाम के लिए तैयारी करेंगे यानी कि ये आपका फर्स्ट एग्जाम होगा। फॉर श्योर इससे पहले भी आप कॉम्पिटिटिव वर्ल्ड में एंटर कर चुके हैं एंड काफ़ी चीज़ें आपके लिए ऑलरेडी बनी बनाई रहेंगी। But still it's very like competitive exam, इसमें कंपटीशन काफ़ी अच्छा होने वाला है एंड आपको इसके लिए अपना जी जान तन मन धन सब कुछ लगाना पड़ेगा। धन <laughs> हाँ धन भी लगाना पड़ेगा क्योंकि मॉक टेस्ट वगैरह सब कुछ करना पड़ेगा। And this is a process and जीत उसी की होगी जो शुरू से लेकर एंड तक लगा रहेगा जी जान लगा के। अदरवाइज आप अगर आपके माइंड में एक सेकेंड थॉट भी आता है, let me clear you one thing, अगर आपके माइंड में सेकंड थॉट भी आता है जस्ट फॉर ए सेकेंड कि हाँ नहीं ये होगा वो होगा, तो at that second somebody can else can enter your face and will take over your position and will take over your post. तो इसीलिए not even a single second you have to think कि आप नहीं कर सकते। अगर आपको करना है तो you have to start your preparation from right now. Preparation के डिफरेंट सोर्सेज हैं and we will also help try to help you in some ways and बाकी करना अपने खुद ही है, सारा काम अपने खुद ही करना है, it's all up to you. And thank you guys, take care. Video अच्छा लगा तो शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं नेक्स्ट एग्जाम आई क्यू पे हमारे साथ जुड़ जाएं, डेली करंट अफेयर्स आपको मिलते हैं। बाकी हम जीएस सेक्शन को भी आपके साथ यहाँ शेयर करने की कोशिश करेंगे। एंड जैसे मैंने आपसे कहीं कई बार ये चीज़ें कही कि यूट्यूब से आप एक मदद ले सकते हो, आपका एक यूट्यूब जैसे कहते हैं ना कि आप चल रहे हो तो आपको एक पुश मिल सकता है, बट आप ये सोचेंगे कि आपको पूरा ही वहीं से मिल जाएगा, it's your mistake, it's your biggest mistake if you are ever following. किस तरीके की आप सोच लेके चलते हो, बिकॉज बुक रीडर बनना, टाइम स्पेंड करना बुक्स के साथ is the most important thing for a successful person, तो आपको करना है। Thank you guys, take care, see you soon with another video.